Hi everyone, good morning to all of you. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं सिंप्लीफिकेशन पार्ट 2, वर्गांतर पर आधारित सवाल। A square minus B square बराबर आपका दिया एक कोष्टक में प्लस बी, एक कोष्टक में ए माइनस बी। इसी फार्मूले पर आधारित हम लोग पढ़ेंगे आज सवाल। जैसे क्वेश्चन आपका दे दिया, क्वेश्चन दे दिया है सतहत्तर इंटू सतहत्तर माइनस सतहत्तर इंटू सतहत्तर माइनस तेईस इंटू तेईस अपान आपका दे दिया है ब्रैकेट में सतहत्तर प्लस तेईस। ठीक है दोस्तों, तो देखिए हम इसको सॉल्व कैसे करेंगे। इसको सॉल्व करने के लिए देखो सतहत्तर इंटू सतहत्तर, इसको लिख सकते हैं सतहत्तर के स्क्वायर, तेईस इंटू तेईस इसको लिख सकते हैं तेईस के स्क्वायर। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं क्या, सतहत्तर प्लस तेईस और सतहत्तर माइनस तेईस अपान क्या लिख सकते हैं, सतहत्तर प्लस तेईस। तो देखो दोस्तों इसमें जो मिलेगा एक कैंसिल, एक कैंसिल हो गया, आपका उत्तर क्या हो जाएगा, सतहत्तर में से तेईस घटा दीजिए, सात में से तीन जाएगा चार, सात में से दो जाएगा पाँच। ये आपका आंसर चौवन इज द राइट आंसर। ठीक है दोस्तों, अब इसी पे हम पढ़ेंगे घन के रूप में, जैसे जब दिया रहे A cube minus B cube, A cube minus B cube का फार्मूला क्या होता है, एक कोष्टक में ए माइनस बी, दूसरे कोष्टक में क्या होता है ए स्क्वायर धन बी स्क्वायर धन ए बी। ठीक है दोस्तों, और A cube plus B cube इसका होता है एक कोष्टक में ए प्लस बी और दूसरे कोष्टक में ए स्क्वायर धन B square minus A B. ठीक है, और देखिए A cube plus B cube plus C cube minus three A B C बराबर होता है क्या, एक कोष्टक में A plus B plus C, दूसरे ब्रैकेट में होता है A square plus B square plus C square minus A B minus B C और माइनस सी ए। ठीक है, यदि, यदि A plus B plus C का वैल्यू जीरो दिया है तो आपका हो जाएगा A cube plus B cube plus C cube बराबर थ्री ए बी सी। तो इस सूत्र पर आधारित सवाल हम लोग पढ़ेंगे इसी पे। जैसे दे दिया आपका सवाल, दे दिया आपका पच्चीस गुणे पच्चीस गुणे पच्चीस, ठीक है दोस्तों, माइनस बीस गुणे बीस गुणे बीस के बटे आपका दे दिया पच्चीस गुणे पच्चीस, ठीक है, प्लस पच्चीस गुणे बीस और आपका प्लस दे दिया बीस गुणे बीस। तो देखिए ये तीन बार है तो इसको हम लिख सकते हैं का पच्चीस और इसको माइनस बीस।
और दूसरे ब्रैकेट में क्या हो जाएगा आपका पच्चीस के स्क्वायर, पच्चीस इंटू पच्चीस और प्लस पच्चीस इंटू बीस और प्लस हो जाएगा बीस इंटू बीस। ये आपका ब्रैकेट बंद, कुल के बटे कितना हो जाएगा पच्चीस इंटू पच्चीस प्लस पच्चीस इंटू बीस और प्लस बीस इंटू बीस। देखो दोस्तों ए वाला ए वाला पूरा कैंसिल हो जाएगा तो आपका क्या हो जाएगा पच्चीस में से घटा देंगे बीस तो आपका पा पाँच हो जाएगा, पाँच आपका हो जाएगा राइट आंसर। अब ये तो अंकगणितीय फॉर्म में दिया है, अब बीजगणितीय फॉर्म में भी दे सकता है, जैसे दे दिया यक्स क्यूब माइनस एट के बटे आपका दे दिया x square minus x square minus का दे दिया एक्स स्क्वायर माइनस फोर दे दिया। चलिए इसको सॉल्व करने के लिए दे दिया तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, एक कोष्टक एक्स माइनस ए कितने का क्यूब है, आठ, दो का क्यूब होता है, दो का क्यूब बराबर आठ होता है, तो एक एक्स माइनस दो हो जाएगा, दूसरे में हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस दो के स्क्वायर चार हो जाएगा और प्लस टू एक्स हो जाएगा। अब एक वर्गांतर है, एक कोष्टक में एक्स प्लस दो हो जाएगा और एक में हो जाएगा एक्स माइनस दो, तो माइनस वाला कैंसिल हो जाएगा, आपका हो जाएगा दोस्तों एक्स स्क्वायर प्लस ए दो का वर्ग है ना तो चार और प्लस टू एक्स बटे एक्स प्लस दो, ये आपका आंसर। ठीक है दोस्तों, इसी तरह के सवाल को पढ़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।